Welcome learners, this is your mentor, teacher and friend here. आज की वीडियो में हम आर्टिकल चैप्टर से रिलेटेड एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे, जो होगा हमारा कंपोजिशन नंबर 24। लास्ट की वीडियोस में हम आर्टिकल चैप्टर को पूरा डिस्कस कर चुके हैं और उससे रिलेटेड कुछ एक्सरसाइज को भी डिस्कस किए हैं। अगर आपने वो वीडियोस मेरी नहीं देखी हैं तो आप Wren & Martin की प्लेलिस्ट में जा करके उसको देख सकते हैं। ठीक है, प्रिपरेशन करते हैं अगर वन डे कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशंस की, जिसमें आप इंग्लिश को अपनी पढ़ाई करना चाहते हैं तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। और अगर आप एस्पिरेंट हैं UPTGT PGT के, तो आपको मुझसे ज़रूर जुड़ना चाहिए। ठीक है, क्योंकि हम इस समय UPTGT PGT का रिवीजन करवा रहे हैं ग्रामर के साथ साथ। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। क्या कह रहा है? इंसर्ट आर्टिकल्स वेयर नेसेसरी, यानी जहाँ पे आर्टिकल्स की नीड है वहाँ पे हमें उनको फिलअप करना है, और जिस सेंटेंस में आर्टिकल की नीड नहीं है वहाँ पे हम इनको स्किप भी कर सकते हैं। ठीक है, ओके। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है while there is life there is hope. सबसे पहले सेंटेंस देखना है और देखना है नाउन कहाँ है। कॉमन नाउन होगा, काउंटेबल होगा तो डेफिनेट आर्टिकल जरूर लगेगा। ठीक है, okay. While there is life there is hope, तो इस सेंटेंस में हमें देखना है लाइफ एंड होप, ये दोनों नाउन हैं। जनरली हमने ये रूल पढ़ा हुआ है कि लाइफ को हम अनकाउंटेबल मानते हैं और इनके साथ में आर्टिकल का यूज नहीं करते हैं। सिमिलरली होप का भी कुछ ऐसा ही रूल है, लेकिन इसके साथ में एक एक्सेप्शन ऐसा भी है कि जब कोई एडजेक्टिव क्वालिफाई करता हो किसी अनकाउंटेबल नाउन को, तो उसके पहले हम इंडेफिनिट आर्टिकल का यूज कर लेते हैं ज़रूरत के हिसाब से। ठीक है, लेकिन इस सेंटेंस में यहाँ पे किसी भी आर्टिकल की नीड नहीं है। ठीक है, ये एक हिसाब से प्रोवर्ब भी है, तो यहाँ आर्टिकल की हमें नीड नहीं है, तो यहाँ हम स्किप करेंगे, sentence as it is correct है। Okay, next, her knowledge of medicine had been acquired under aged Jews. Jews का मीनिंग क्या होता है? हमने नाउन चैप्टर में आपको पढ़ा सिखाया भी है कि जो जीव होता है जे ई डब्ल्यू, इसका फेमिनिन होता है ज्यूज। ठीक है, तो ध्यान रखना है। Her knowledge of medicine had been acquired under aged Jews. तो यहाँ देखिए हर लगा है, पजेसिव एडजेक्टिव है, नॉलेज ऑफ मेडिसिन यहाँ पे आर्टिकल की नीड नहीं है, हैड बीन अक्वायर्ड ये वर्ब है, वर्ब का स्ट्रक्चर है, अंडर प्रीपोजिशन है, एज्ड ज्यूज, तो ये एज्ड है, ज्यूज है, नाउन है चूंकि, तो नाउन के पहले हमको आर्टिकल को इंसर्ट करना होता है, और चूंकि इस नाउन के पहले एक एडजेक्टिव भी है, तो एडजेक्टिव के पहले हमको यहाँ पे आर्टिकल को इंसर्ट करना है, यानी हमें आर्टिकल लगाना है अंडर एन एज्ड ज्यूज। ठीक है, वेरी सिंपल, याद रखेंगे। Next, थर्ड क्वेश्चन नंबर बोल रहा है सन राइजेस इन ईस्ट। तो जब हमने आर्टिकल का चैप्टर पढ़ा था वहाँ पे हमने देखा था जो यूनिक चीज़ें होती हैं उसके पहले हम आर्टिकल का यूज़ करते हैं। तो जैसे सन है, मून है, यानी प्लैनेट्स हैं, जितनी भी अनोखी चीज़ें हैं दुनिया में, उनके पहले हम आर्टिकल दा को इंसर्ट करते हैं। तो पहली बात तो हम सन के पहले आर्टिकल दा को रखेंगे, उसके बाद में इन ईस्ट, इन ईस्ट के बीच में भी दा को फिल करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि जो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ होता है ना, ये नेम ऑफ डायरेक्शंस होती हैं और इनके पहले हम आर्टिकल का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इस हिसाब से इन द ईस्ट है, इन द ईस्ट करना पड़ेगा जो कि करेक्ट है। और अगर आप एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप मुझे बता सकते हैं कि इन द ईस्ट ये कौन सा फ्रेज बना रहा है, एडवर्ब फ्रेज बना रहा है, नाउन फ्रेज बना रहा है या एडजेक्टिव फ्रेज बना रहा है, ठीक है। इन्फॉर्मेशन कहीं से भी मिले कोरिलेट करते चलेंगे। चलिए next, the brave soldier lost arm in battle. Okay, the brave soldier, जो सोल्जर है लॉस्ट आर्म इन बैटल, तो भाई इसमें नाउन क्या है, आर्म है, जहाँ पे हमें आर्टिकल को इंसर्ट करना है, क्योंकि सोल्जर के लिए तो जो नाउन आया हुआ है वो दा है ही, तो यहाँ पे तो हमें आर्टिकल को नहीं ऐड करना है। लेकिन लॉस्ट के बाद में देखा जाए तो जो आर्म होता है ना, जो भुजा होती है, हाथ होते हैं, वहाँ पे हमें आर्टिकल को इंसर्ट करना है। तो यहाँ पे हम करेंगे लॉस्ट एन आर्म, और हम ये भी जान रहे हैं कि एन का यूज़ क्यों कर रहे हैं, क्योंकि वॉवल हमारा लेटर है इसलिए हम एन का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, एन ना होता एडजेक्टिव फिलअप करना होता तो हिज का भी यूज़ कर सकते थे, ठीक है। नो, नो डाउट बहुत ईजी है, करेक्ट भी है। उसके बाद में अगर हमने आर्टिकल यहाँ पे फिल कर लिया है, यहाँ पे हमें एन फिल करना है और एन के बाद में इन बैटल नहीं होगा, यहाँ पे इन द बैटल करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि स्पेसिफिक बैटल की बात की जा रही है कि उस बैटल में जो ब्रेव सोल्जर था उसने अपना हाथ गंवा दिया। Clear? Next, just a minute. The doctor says it is hopeless case. Okay, the doctor says, अच्छा नेम ऑफ डेजिग्नेशन के सामने तो आर्टिकल का यूज होता ही है, ये हम जानते हैं, जो कि पहले से इंसर्ट है, तो यहाँ हमें ध्यान नहीं देना है, ये तो इंसर्टेड है। इट इज होपलेस केस, अब केस हमारा क्या है, कॉमन नाउन है, काउंटेबल है, इसलिए हम केस के पहले आर्टिकल का यूज करेंगे। लेकिन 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 ध्यान रखेंगे उसके पहले एडजेक्टिव भी है, तो एडजेक्टिव के पहले हमें आर्टिकल को लगाना है, ठीक है। तो हम लिखेंगे it is a hopeless case. Very easy. Next, I like to live in open air, ठीक है, एयर तो वैसे अनकाउंटेबल नाउन होता है, हमें आर्टिकल का यूज नहीं करना होता है, लेकिन कहीं कहीं पे जब एडजेक्टिव क्वालिफाई करता है ना, तो हम अब्स्ट्रैक्ट नाउन के सामने भी आर्टिकल का यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम कौन सा आर्टिकल लगाएंगे, यहाँ पे हम डेफिनेट आर्टिकल दा को लगाएंगे। वेरी सिंपल ये बात है कि यहाँ पे हम जो इनडेफिनेट आर्टिकल्स होते हैं ए या एन को फिलअप नहीं कर सकते, ठीक है। Next, क्वेश्चन नंबर सेवन्थ बोल रहा है get pound of sugar from nearest grocer. Okay, get pound, अच्छा डजन, पाउंड, इन सभी के पहले हम आर्टिकल का यूज करते हैं, वो ये दिखाने के लिए कि पाउंड या डजन कितनी कोई चीज़ थी, ठीक है। यानी यहाँ पे जो ये पाउंड है और डजन वगैरह का यूज़ होता है, यहाँ पे ये एडजेक्टिव का काम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम ए का यूज़ करेंगे, get a pound of sugar from the nearest grocer. अच्छा नियरेस्ट है तो भाई सुपरलेटिव डिग्री है, तो इसके पहले हमें डेफिनेट आर्टिकल द को फिलअप करना है, ठीक है। Next, set back clock. Okay, clock है, सेट बैक क्लॉक। अच्छा कौन सी क्लॉक है, तो ये पहली बात तो इन्वेंटेड की हुई कोई चीज़ है, तो इसके पहले हम आर्टिकल दा का यूज़ करेंगे और कॉमन नाउन भी है तो इसलिए हम यहाँ आर्टिकल दा का यूज़ करेंगे, ठीक है। Set back the clock, it is dash hour too fast. अच्छा डैश क्यों बोला, क्योंकि आवर है ना तो काउंटेबल नाउन है, तो काउंटेबल नाउन है, सीधी सी बात है, हमें ए या एन को फिलअप करना है, तो आवर है ना तो हमें यहाँ पे एन को भी फिल करना है। वेरी इजी, ध्यान रखेंगे। Next, the poor woman has no rupee. The poor woman has not, अच्छा नो रुपी लिखा है, वेरी गुड, ठीक है। तो भाई वुमेन के लिए तो द आर्टिकल आया है जो कि बिल्कुल करेक्ट है, has no rupee, no rupee लिखा है तो भी करेक्ट है, क्योंकि नो के बाद में हम काउंटेबल नाउन को भी देख सकते हैं और अनकाउंटेबल नाउन को भी देख सकते हैं। अगर काउंटेबल नाउन है तो उसके सामने हमें आर्टिकल को इंसर्ट करना ज़रूरी ही है, ठीक है। लेकिन अगर अनकाउंटेबल नाउन है तो नहीं भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सिंगुलर काउंटेबल नाउन है इसलिए हम नो का यूज़ कर सकते हैं। और भी ध्यान रखना है, अगर नो की जगह पे हम नॉट को देखते तो नॉट के बाद में सिंगुलर काउंटेबल नाउन ही आता है और उसके पहले हमें आर्टिकल का यूज़ करना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट टेंथ बोल रहा है यू मस्ट टेक केयर। अच्छा तो यहाँ पे देखिए केयर तो है लेकिन इसके बीच में हमें आर्टिकल को फिलअप नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि केयर हमारा अनकाउंटेबल नाउन होता है। Next, the Eskimos make houses of snow. Eskimos, अच्छा जो नेम ऑफ स्पेसीज होती है ना, जैसे रेड इंडियन हो गया, वेस्ट इंडीज हो गए, आयरलैंड के नेम्स हो गए, इनके पहले ना हमें आर्टिकल को इंसर्ट करना ज़रूरी होता है। तो एस्कीमो क्या है, एक प्रजाति है, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे हम एस्कीमो के पहले आर्टिकल दा को यूज़ करेंगे, ठीक है। Next, where did you buy umbrella. अच्छा इस पूरे सेंटेंस में हमको नाउन यहाँ पे देखने को मिल रहा है अम्ब्रेला। अम्ब्रेला एक काउंटेबल नाउन है और स्टार्ट होता है वावल से, इसलिए हम यहाँ पे एन का यूज करेंगे। Did you buy an umbrella, okay, an का यूज यहाँ पे हम एनी के सेंस में कर रहे हैं।
Next, have you seen, have you never seen elephant. Elephant common noun है हमारा, इसलिए हमें यहाँ पे एन का यूज करना पड़ेगा। Next, draw map of India. Okay, noun plus of plus noun का स्ट्रक्चर होता है, तो हम कल भी बात कर रहे थे कि हमें फर्स्ट नाउन के पहले आर्टिकल द को इंसर्ट करना होता है, ठीक है, very easy. Next, do not look gift horse in the mouth. Okay, do not look gift horse in the mouth. अच्छा, गिफ्ट हमारा काउंटेबल नाउन होता है, तो इसलिए हम यहाँ पे ए का यूज करेंगे। उसके बाद हॉर्स है इन, इन द माउथ। अच्छा, ये एक आपको ये इडियम फ्रेज के तरीके भी लगेगा, ठीक है, तो यहाँ पे इन माउथ नहीं करेंगे हम, इन द माउथ करेंगे, ठीक है, ये इसका करेक्ट स्ट्रक्चर है, ध्यान रखेंगे। Next, have you told him about accident, तो अबाउट द एक्सीडेंट होगा, ठीक है, बाकी यहाँ पे कहीं पे नाउन नहीं है, नाउन है एक्सीडेंट के पहले, मतलब एक्सीडेंट नाउन है, एक्सीडेंट के पहले हम आर्टिकल, डेफिनेट आर्टिकल को दा को फिलअप करेंगे, ठीक है, याद रखना है। Next, Tagore was great poet. अच्छा, पोएट है, उसके पहले एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव के पहले हमको काउंटेबल अनकाउंटेबल ये देख करके आर्टिकल फिलअप करना है। अच्छा, अनकाउंटेबल के आगे तो फिलअप नहीं ही करना है, डेफिनेट कर भी सकते हैं, लेकिन यहाँ पे चूंकि पोएट हमारा सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, इसलिए हम ग्रेट के पहले आर्टिकल ए को इंसर्ट कर रहे हैं, ठीक है। बाकी अगर हमें कुछ ऐसा स्ट्रक्चर देखने को मिले जो सिंपल सेंटेंस में अपोजिशन केस, केस बना रहा हो, तो वहां पे हम द आर्टिकल को भी इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। Next, how blue sky looks. Okay, तो यहाँ पे हम एक और आर्टिकल का रूल देखते हैं कि हाउ, सो, टू, ये कुछ ऐसे एडवर्ब्स होते हैं ना कि इनके बाद में जो एडजेक्टिव आता है, उस एडजेक्टिव के बाद जो नाउन आता है ना, वो नाउन अपने जस्ट पहले आर्टिकल को लेता है। कहने का मतलब कि जो नॉर्मल स्ट्रक्चर होता है, पहले एडजेक्टिव फिर नाउन होता है, तो नाउन के पहले जो एडजेक्टिव आता है उसके पहले हम आर्टिकल को फिलअप करते हैं। लेकिन यहाँ पे ऐसा केस नहीं है। हाउ या सो या टू के साथ में जब एडजेक्टिव आता है ना, उसके बाद जो नाउन आता है वहां पे हम आर्टिकल का यूज करते हैं। तो कहने का मतलब यहाँ पे how blue the sky looks ये कर देंगे, ठीक है। Next, who wishes to take walk with me. Okay, take walk. अब देखिए वॉक तो वैसे ही हमारा वर्ब होता है, लेकिन जब हम वर्ब को नाउन बनाते हैं ना, तो नाउन के पहले हमें एक आर्टिकल को इंसर्ट करना ज़रूरी होता है। इस हिसाब से वो वर्ब ना हो करके नाउन कहलाएगा, ठीक। तो हमें करना पड़ेगा take a walk, take a bath, take a rest, इस तरीके से। Okay, next, What beautiful scene this is. अच्छा, तो अभी हमें यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है इस 18 वाले रूल के साथ में। हमें यहाँ पे व्हाट का स्ट्रक्चर दिख रहा है, तो अभी हमने जो पिछला अभी रूल पढ़ा था हाउस ओ टू वाला, यहाँ पे हाउस ओ टू का स्ट्रक्चर नहीं लगेगा, यहाँ पे सिंपल स्ट्रक्चर चलेगा, what a beautiful scene this is. Okay, क्योंकि सीन है हमारा जो काउंटेबल होता है, इसके पहले एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव के पहले आर्टिकल को इंसर्ट करेंगे, ठीक है। Next, the musician was old मुसलमान। अच्छा, मुसलमान काउंटेबल नाउन है, तो हमें क्या करना है, वाज एन ओल्ड मुसलमान, ठीक है। Next, the river was spanned by an iron bridge. Bridge हमारा काउंटेबल नाउन है, उसके पहले आयरन जो है वो एडजेक्टिव है, तो उसके पहले हम वॉवेल लेटर को ध्यान में रख करके एन का यूज कर रहे हैं, ठीक है, very simple. Next, moon did not rise till after ten. Moon है, नेम ऑफ प्लैनेट्स वगैरह हो गए, यूनिक चीज़ें हो गई, इनके पहले आर्टिकल दा को इंसर्ट करते हैं जो हम जानते हैं। ओके, ट्वेंटी फोर्थ बोल रहा है, जस्ट अ मिनट जी, ट्वेंटी फोर्थ बोल रहा है like true sportsman they would give enemy fair play. तो ट्वेंटी फोर में हमें क्या करना है, लाइक ट्रू स्पोर्ट्समैन, स्पोर्ट्समैन तो नाउन है ज़रूर, लेकिन चूंकि प्लूरल है, प्लूरल है तो इसलिए हमें यहाँ पे आर्टिकल को इंसर्ट नहीं करना है। दे वुड गिव, अब देखिए यहाँ पे इनेमी जो आया ना, ये हुआ हमारा नाउन, तो क्या करना है, दा का यूज़ कर सकते हैं या डेफिनेट या इनडेफिनेट आर्टिकल का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो like true sportsman they would give the enemy fair play, ठीक है, ध्यान रखेंगे, very easy. They never fail who die in great cause, cause countable noun है इसलिए इन अ ग्रेट कॉज करेंगे, ठीक है। Next, there is nothing like staying at home for comfort. अब चलिए ढूंढिए इसमें नाउन कहाँ है। There is nothing indefinite pronoun है, लाइक स्टेइंग ये जेरंड और हमारा ये प्रीपोजिशन है, एट होम ये एडवर्ब हो गया, फॉर कंफर्ट, कंफर्ट हमारा नाउन भले है लेकिन यहाँ हमें आर्टिकल को इंसर्ट करने की जरूरत नहीं क्योंकि ये कोई काउंटेबल नाउन नहीं है, ठीक है। Next, okay, he likes to picture himself as original thinker. अब थिंकर तो हमारा नाउन है तो इसके पहले एडजेक्टिव आ रहा है और एडजेक्टिव में ओरिजिनल है इसलिए एन का यूज करेंगे, ठीक है। Next, it is never thankful office to offer advice. Okay, advice आपको दिख रहा होगा नाउन, लेकिन आपको बता दें कि ये अनकाउंटेबल होता है, बनाने के लिए इनको काउंटेबल पीस का यूज करते हैं जो कि यहाँ उचित नहीं है, ठीक है। अगर आर्टिकल लगाना है तो लगा सकते हैं लेकिन कुछ और इंसर्ट नहीं कर सकते हैं। तो हो जाएगा इट इज नेवर थैंकफुल। अच्छा, ऑफिस भी हमारा एक नाउन है तो ऑफिस के पहले हम आकर यूज कर सकते हैं। अच्छा, कैसे करेंगे, ऑफिस के पहले थैंकफुल है, थैंकफुल तो एडजेक्टिव होता है, तो अगर ऑफिस के लिए हमें आर्टिकल लगाना है तो हम थैंकफुल के पहले लगाएंगे आ थैंकफुल, ठीक है।
Next, umbrella is of no avail against thunderstorm, तो एन भी कर सकते हैं, लेकिन अगर पार्टिकुलर अम्ब्रेला की बात हो रही है तो दा कर सकते हैं, ठीक है। The umbrella is of no avail against thunderstorm. अच्छा, ये जो थंडर स्टॉर्म है ना, इसके पहले भी हमें आर्टिकल दा को इंसर्ट करना है, ठीक है। आर्टिकल्स जब हमने पढ़े थे तो हमने देखे थे बहुत सारे रूल्स हैं जिसके अंदर में हम इन सभी वर्ड्स के पहले आर्टिकल को इंसर्ट करते हैं, ठीक है, जो कि डेफिनेट है, इसलिए हम इंसर्ट करते जा रहे हैं। आप इन चीज़ों को पढ़ते रहिएगा, बार बार रिवाइज करेंगे ना तो चीज़ें याद हो जाएंगी। Next, I have, I have not seen him since he was child. Child है, आर्टिकल ए को यूज़ करना है। For Brutus is honourable man, honourable man तो काउंटेबल है, इसलिए ऑनरेबल के पहले हम एच का ध्यान रखते हुए यानी ऑनरेबल का ध्यान रखते हुए एन को यूज़ करेंगे। Neil Armstrong was the first man, क्योंकि सुपरलेटिव डिग्री, पहली बात तो सुपरलेटिव के सामने लगता है, लेकिन यहाँ सुपरलेटिव नहीं कहेंगे, यहाँ पे हम कहेंगे कि जो ऑर्डिनल नंबर एडजेक्टिव होता है उसके पहले आर्टिकल का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो the first man to walk on the moon, क्योंकि अभी बताया हमने नेम ऑफ प्लेनेट के सामने और, अ, नेम ऑफ यूनिक थिंग्स के सामने हम आर्टिकल को इंसर्ट करते हैं। Next, man has no more right to say uncivil thing. अच्छा, थिंग है, सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, एडजेक्टिव है एंड अनसिविल, तो इसलिए हम यहाँ पे एन को यूज करेंगे, an uncivil thing than to act one. Next, we started late in afternoon. देखिए इन मॉर्निंग हो, इन, अ, इवनिंग हो, तो इन सब के पहले हमें इन, अ, दा का यूज जरूर करना है, क्योंकि ये फ्रेज बनाते हैं, ठीक है। तो in the afternoon, in the morning, in the evening का यूज हमें करना है, ध्यान रखेंगे। ओके, लेट यहाँ पे एडवर्ब है, चीज़ों को और भी अगर आप मॉडिफाई करना चाहें तो करते चलेंगे, no doubt. It is a strange thing how little in general people know about, people know about sky. अच्छा देखिए भाई, स्काई के पहले तो हमें आर्टिकल दा को लगाना ही लगाना है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, फिर 36 हमारा बोल रहा है scheme failed for want of support. अच्छा, स्कीम, स्कीम हमारा काउंटेबल नाउन है, तो किसी स्पेसिफिक स्कीम के बारे में बात कर रहा है जो फेल हो गई है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे हम दा को फिलअप करेंगे, the scheme failed for want of support. Next, tiger animal equal to lion in size is native of Asia. भाई देखिए यहाँ पे तो काफ़ी डर है, टाइगर लिखा है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमें यहाँ पे दा को यूज़ करना है, क्योंकि दा को यूज़ कर लेने से किसी नेम ऑफ एनिमल के पहले ये, ये बताने लगता है कि वो पूरे स्पेसीज को शो कर रहा है, ठीक है। तो द टाइगर, अब देखिए एनिमल है, ये भी काउंटेबल नाउन है, तो यहाँ पे हम एन को इंसर्ट कर लेंगे, ठीक है।
Animal, an, uh, an equal animal to lion in size is the native of Asia. भाई noun plus of plus noun का स्ट्रक्चर है, इसलिए पहले आर्टि-, अ, पहले नाउन के सामने हम दा को यूज कर रहे हैं, ध्यान रखेंगे। अच्छा, एशिया के सामने हम नहीं यूज करेंगे क्योंकि नेम ऑफ कॉन्टिनेंट के सामने हमें नाउन को ओमिट करना होता है, ठीक है, पढ़ चुके हैं, ध्यान रखेंगे, वीडियोस देख सकते हैं आप। Next, time makes worst enemies friend. अच्छा, वर्स्ट भाई बैड का ये सुपरलेटिव फॉर्म है, इसलिए यहाँ पे हमें वर्स्ट को यूज कर, वर्स्ट के पहले आर्टिकल दा को यूज करना है, ठीक है। Next, my favourite flower is rose. अच्छा, आ रोज भी कर सकते हैं, द रोज भी कर सकते हैं, जैसा डिमांड हो ऑप्शन में, ठीक है। दा कर सकते हैं, ए भी कर सकते हैं, एक रोज है या द रोज है, ठीक है। Time we live ought not to be computed by, by number of years but by use that has been made of them. अच्छा, लेंदी है सेंटेंस, कोई बात नहीं, ध्यान रखेंगे। द टाइम, क्योंकि टाइम तो वैसे अनकाउंटेबल ना होता है, लेकिन टाइम है जो we leave not, ought not to be computed by, तो ये किसी स्पेसिफिक टाइम की बात करें, इसलिए यहाँ पे हम आर्टिकल दा का यूज कर रहे हैं, ठीक है। Computed by the number of years, क्यों? क्योंकि noun plus of plus noun का स्ट्रक्चर है। उसके बाद बाई यूज, यूज भी काउंटेबल नाउन है, इसलिए हम दा को इंसर्ट कर देते हैं यहाँ पे, that has been made of them, ठीक है। Next, Mumbai is the largest cotton textile in the country. In the country phrase होता है, इसको हमें इस तरीके से फिल करना है, और लार्जेस्ट है, सुपरलेटिव डिग्री एडजेक्टिव है, इसलिए आर्टिकल दा को इंसर्ट करना है, जानते हैं हम सब। Next, men are too often led by astray prejudice. तो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे मेन लिखा है, आर्टिकल की जरूरत नहीं है, आर टू ऑफन लिखा है, जरूरत नहीं है, बाय एस्ट्रेड प्रेजुडाइज लिखा है तो जरूरत नहीं है, तो यानी इस सेंटेंस में हमें नहीं लगाना है आर्टिकल को, ठीक है, ध्यान रखेंगे। Only best quality is sold by S, only best quality, तो ओनली के बाद में बेस्ट आ रहा है जो कि सुपरलेटिव डिग्री एडजेक्टिव है, उसके पहले आर्टिकल दा को लगाएँगे हम, ठीक है। नेक्स्ट 44 कह रहा है what kind of bird is that, तो यहाँ पे हमें आर्टिकल का यूज नहीं करना है, व्हाट काइंड ऑफ बर्ड। अच्छा, ध्यान रखेंगे एक और चीज कि इंट्रोगेटिव या फिर, अ, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस में इस टाइप का अगर स्ट्रक्चर होता है तो किसी किसी बुक में गिवन है कि हम आर्टिकल का यूज जो व्हाट काइंड ऑफ वर्ड होता है ना उसके बाद में लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा विचार विमर्श की चीजें हैं, जैसी आपकी आवश्यकता हो आप लगाएँ, नहीं तो फिर क्विट कर दें। Next, wild animals suffer when they kept in captivity. अच्छा, अब यहाँ पे देखिए वाइल्ड एनिमल्स प्लूरल है, जरूरत नहीं है, व्हेन केप्ट इन कैप्टिविटी जरूरत नहीं है, तो इस सेंटेंस में नो करेक्शन है, मतलब करेक्ट नहीं करना है, ठीक है, करेक्ट है अपने आप।
May we have pleasure of your company. अच्छा, प्लीजर है नाउन प्लस नाउन का स्ट्रक्चर है, तो इसीलिए यहाँ पे हम प्लीजर के पहले आर्टिकल दा को इंसर्ट कर रहे हैं। अच्छा, आप ये मत सोचिएगा कि मैंने बोला noun plus noun, noun plus of plus noun, ये तो नाउन नहीं है, ये तो एडजेक्टिव है, पजेसिव एडजेक्टिव, कंपनी हमारा नाउन था, ठीक है, ध्यान रखेंगे। Next, it was the proudest moment of my life, क्योंकि सुपरलेटिव डिग्री एडजेक्टिव है, उसके पहले आर्टिकल दा को इंसर्ट करते हैं। Next, Andamans are group of island in Bay of Bengal. अच्छा, नेम ऑफ आयरलैंड्स के पहले भाई हम आर्टिकल दा को इंसर्ट करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर पार्टिकुलर किसी ग्रुप की बात होगी तो वहां पे ग्रुप मतलब किसी पार्टिकुलर आयरलैंड के नाम की बात होगी, वहां पे इंसर्ट नहीं करेंगे, ये भी ध्यान रखेंगे। ओके, नेक्स्ट, अच्छा नेक्स्ट अभी नहीं करना है भाई क्योंकि बे ऑफ बंगाल भी है। तो name of water bodies, ocean के पहले, बे के पहले, चैनल के पहले, हमें कैनल्स के भी पहले ध्यान रखना है कि आर्टिकल्स को इंसर्ट करना है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। Next, he started school when he was six years old, कहीं ज़रूरत नहीं आर्टिकल की क्योंकि ज़रूरत नहीं इसमें। ही नेग्लेक्ट्स अटेंडिंग चर्च, उसने चर्च को नेग्लेक्ट कर, कर वो चेक नेग्लेक्ट करता है अटेंड करना। वैसे तो चर्च के सामने, प्रिजन के सामने, बेड के सामने, हॉस्पिटल के सामने, स्कूल के सामने हम आर्टिकल का यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन जब सेकेंडरी यूज़ में करना होता है तब हम आर्टिकल का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आगे देखते हैं सेंटेंस को। Thou church is only, thou the church, ठीक है, क्योंकि अब देखो चर्च को सेकेंडरी मीनिंग में ले जा रहा है। Church is only few years from his house, ये किस चर्च की बात कर रहा है? जो उसके घर के पास में है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे हमें आर्टिकल का यूज करना जरूरी था। Next, March is the third month of the year. The को क्यों इंसर्ट कर रहे हैं? क्योंकि थर्ड जो है ना वो हमारा ऑर्डिनल नंबर एडजेक्टिव है और उसके पहले हम आर्टिकल दा को इंसर्ट करेंगे ही करेंगे। Next, doctor Arnold was the headmaster of Rugby. तो क्या भाई noun plus of plus noun का स्ट्रक्चर है, इसलिए पहले नाउन के सामने हेडमास्टर के पहले दा को इंसर्ट कर दिया। वैसे भी नेम ऑफ पोजीशन के पहले हम आर्टिकल को इंसर्ट करते हैं, ठीक है। Man can not live by bread alone. अच्छा, ये जो सेंटेंस है ये करेक्ट है, यहाँ पे हमें आर्टिकल को इंसर्ट नहीं करना है। अब कुछ लोग सोचेंगे कि मैन मैन अगर सिंगुलर काउंटेबल नाउन लिखा है तो ए एन को क्यों नहीं फिल करना है, एन तो वैसे भी नहीं फिल करना क्योंकि ये कॉन्सोनेंटल वर्ड है। तो मैन जो है ना जब जनरल सेंस में यूज करते हैं मैन और वुमेन का, तो वहां पे हम किसी भी आर्टिकल को यूज नहीं करते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो सेंटेंस करेक्ट है, जरूरत नहीं है। Next, when will father be back. तो फादर के पहले भी हम आर्टिकल का यूज नहीं करते, मदर फादर ब्रदर इन सब के पहले हम आर्टिकल का यूज नहीं करते हैं। लेकिन कहीं पे जब हमें इन वर्ड से मदर फादर ब्रदर से जब हमें fatherly feeling, brotherly feeling, motherly feeling का यूज दिखाना होता है अब्स्ट्रैक्ट नाउन के तौर पे, तब वहां पे हम आर्टिकल का यूज करते हैं, ठीक है। तो ये सेंटेंस करेक्ट है, यहाँ जरूरत नहीं है। Next, Apennines are in Italy. अच्छा, तो अपेनाइंस क्या है? ये नेम ऑफ माउंटेन है, यानी कि यहाँ हम करेंगे the Apennines are in Italy, ठीक है। तो ये हमारा वीडियो था, सेशन कैसा लगा मुझे मुझे ज़रूर बताएं। रिवीजन के लिए आप मेरे चैनल से ज़रूर जुड़ें और जुड़ना ना भूलें, ठीक है। शेयर भी कर सकते हैं आप, अपना कमेंट मुझे ज़रूर लिख के बताएं। Thank you so much, bye bye, take care.